आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। सबसे पहले एक अपील, कोरोना संक्रमण को देखते हुए आपसे अपील है कि लापरवाही न बरतें और इन आसान उपायों का पालन कर सुरक्षित रहें। मास्क लगाएँ, दो गज की सुरक्षित दूरी बनाए रखें, बार बार हाथ धोएँ, साफ सफाई रखें और टीका अवश्य लगवाएँ। लोगों को कोविड से संबंधित जानकारी देने और उनके मार्गदर्शन के लिए राष्ट्रीय हेल्पलाइन कार्यरत है। इसका नंबर है zero double one two three nine seven eight zero four six और वन जीरो सेवन फाइव। अब मुख्य समाचार। प्रदेश में कोरोना संक्रमण काबू में आया, बाईस जिलों में कोरोना का कोई भी नया मामला नहीं मिला। सीबीएसई की दसवीं परीक्षा के नतीजे 20 जुलाई तक और बारहवीं परीक्षा के परिणाम 31 जुलाई तक घोषित किए जाएँगे। परीक्षा परिणाम तैयार करने के फॉर्मूले से सुप्रीम कोर्ट सहमत। केंद्र सरकार ने आयुध निर्माण बोर्ड और उसकी फैक्ट्रियों को कॉरपोरेट कंपनियों में बदलने की मंजूरी दी। और सफलता की कहानी में सुनिए आम के आम गुठलियों के दाम। अब समाचार विस्तार से। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि कोरोना संक्रमण की दृष्टि से मध्यप्रदेश देश के 28 राज्यों में सबसे नीचे आ गया है। प्रदेश में कोरोना के 145 नए प्रकरण आए हैं और संक्रमण दर घटकर शून्य दशमलव दो फीसदी रह गई है। वहीं रिकवरी रेट बढ़कर अट्ठानबे दशमलव पांच फीसदी हो गया है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि अब प्रदेश अनलॉक हो रहा है और आर्थिक गतिविधियाँ प्रारंभ हो गई हैं। अतः हर व्यक्ति को कोविड अनुकूल व्यवहार और कोरोना गाइडलाइंस का शत प्रतिशत पालन करना अनिवार्य है। थोड़ी भी असावधानी भारी पड़ सकती है। शत प्रतिशत व्यक्ति मास्क लगाएँ, परस्पर दूरी बनाए रखें, कहीं भी भीड़ वाले इलाके में न जाएँ। कोविड से सुरक्षा के लिए टीका अवश्य लगवाएँ। मुख्यमंत्री श्री चौहान कल मंत्रालय में कोरोना की स्थिति और व्यवस्थाओं की समीक्षा कर रहे थे। प्रदेश में कोरोना के एक्टिव प्रकरणों की संख्या दो हजार नौ सौ चौरासी रह गई है। अब प्रदेश के छह जिलों में ही पांच से अधिक कोरोना के नए प्रकरण आए हैं। भोपाल में बयालीस, इंदौर में चौंतीस, जबलपुर में नौ, विदिशा में छह, राजगढ़ में पांच, उज्जैन में पांच कोरोना के नए प्रकरण आए हैं। प्रदेश के बाईस जिले ऐसे हैं जहां कोरोना का कोई भी नया प्रकरण नहीं आया है। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई के बारहवीं कक्षा के नतीजों के लिए पेश किए गए फॉर्मूले को सुप्रीम कोर्ट ने मान्य कर लिया है। रिजल्ट दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं कक्षा में मिले नंबरों के आधार पर तैयार होगा। अंकों का बंटवारा तीस अनुपात तीस अनुपात चालीस के आधार पर होगा। सरकार की ओर से अटार्नी जनरल के के वेणुगोपाल ने बताया है कि बारहवीं बोर्ड के नतीजे इकतीस जुलाई तक जारी कर दिए जाएंगे।
वहीं सीबीएसई परीक्षा नियंत्रक संयम भारद्वाज ने कहा है कि बोर्ड की दसवीं कक्षा के नतीजे बीस जुलाई तक घोषित कर दिए जाएंगे। जो छात्र अपने प्राप्तांकों से संतुष्ट नहीं होंगे, उन्हें कोविड नाइन्टीन महामारी की समस्या कम होने के बाद फिर से परीक्षा में बैठने का अवसर दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि इस बारे में विस्तृत जानकारी बाद में दी जाएगी। श्री भारद्वाज ने कहा कि बोर्ड परीक्षाओं में शामिल होने वाले छात्रों की संख्या जानने के लिए ऑनलाइन पंजीकरण शुरू करेगा। देश भर में कोविड टीकाकरण अभियान के एक सौ तिरपनवें दिन कल शाम तक विभिन्न श्रेणियों के लोगों को वैक्सीन की कुल छब्बीस करोड़ छियासी लाख से अधिक डोज दी जा चुकी थीं। सैंतीस राज्यों और केंद्रीय शासित प्रदेशों में चार करोड़ तिरानबे लाख छप्पन हजार से अधिक व्यक्तियों को अठारह से चौवालीस वर्ष आयु समूह में वैक्सीन की पहली डोज दी जा चुकी है। टीकाकरण अभियान का तीसरा चरण शुरू होने के बाद से दस लाख अट्ठावन हजार पांच सौ चौदह लोगों को दूसरी डोज दी गई है। मध्यप्रदेश, बिहार, दिल्ली, गुजरात, हरियाणा, झारखंड, कर्नाटक, केरल, महाराष्ट्र, राजस्थान, तमिलनाडु, तेलंगाना, ओडिशा, उत्तर प्रदेश और पश्चिम बंगाल में अठारह से चौवालीस वर्ष आयु समूह के दस लाख व्यक्तियों को कोविड वैक्सीन की पहली डोज दी गई है। इस समूह को अभी तक कुल उनतीस लाख चौसठ हजार पांच सौ छियानवे वैक्सीन डोज दी जा चुकी हैं। इनमें से पच्चीस लाख इक्यासी हजार लोगों को कोविड का पहला टीका और करीब तीन लाख तिरासी हजार लोगों को दूसरा टीका लगाया गया है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि प्रदेश में महिलाओं और बच्चों के विरूद्ध अपराध करने वालों को कड़ी सजा मिले, इसके लिए ऐसे प्रकरणों में न्यायालयों में शासन का पक्ष मजबूती से रखा जाए। वे कल मंत्रालय में प्रदेश में महिला एवं बच्चों के विरूद्ध अपराध और घरेलू हिंसा के प्रकरणों में की गई कार्रवाई की समीक्षा कर रहे थे। मुख्यमंत्री श्री चौहान ने कहा है कि प्रदेश में गत छह महीनों में अपहृत पांच हजार दो सौ पांच बालिकाओं को उनके घर वापस पहुंचाया गया है, जो कि कुल अपहृत आठ हजार पांच सौ छियासठ बालिकाओं का साठ दशमलव आठ फीसदी है। उन्होंने निर्देश दिए हैं कि प्रत्येक बालिका को ढूंढकर सही सलामत उसके घर पहुंचाया जाए। बैठक में गृह मंत्री डॉ नरोत्तम मिश्रा सहित वरिष्ठ प्रशासनिक और पुलिस अधिकारी मौजूद थे। समाचारों में वक्त है ब्रेक का।
कोविड 19 से बचाव और सुरक्षित रहने के तीन उपाय। मास्क लगाएं, दो गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ और मुंह साफ रखें।
ब्रेक के बाद समाचारों में आपका एक बार फिर स्वागत है। जबलपुर हाईकोर्ट ने केंद्र और राज्य सरकार के साथ एक निजी खनन कंपनी से पूछा है कि छतरपुर के बक्सवाहा में हीरा खनन के लिए पेड़ों की कटाई की अनुमति कैसे दी गई है। चीफ जस्टिस मोहम्मद रफी और जस्टिस विजय कुमार शुक्ला की बेंच ने नोटिस जारी कर तीन सप्ताह में जवाब मांगा है। सुनवाई के दौरान कोर्ट को बताया गया है कि छतरपुर के बक्सवाहा के जंगलों में अनुमानित पचास हजार करोड़ के हीरे हासिल करने के लिए ढाई लाख से अधिक हरे भरे पेड़ों को काटने की तैयारी कर ली गई है। दूसरी ओर बक्सवाहा में हीरा खनन करने के लिए कंपनी को जमीन दिए जाने के विरोध में राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण ने भी एक याचिका जारी की गई है। इस पर प्राधिकरण ने कंपनी को तीस जून तक अपना जवाब पेश करने को कहा है।
केंद्रीय मंत्रिमंडल ने आयुध निर्माणी बोर्ड और इससे संबंधित इकतालीस फैक्ट्रियों को सार्वजनिक क्षेत्र रक्षा उपक्रम की तर्ज पर सात कॉरपोरेट कंपनियों में पुनर्गठित करने की मंजूरी दे दी है। इस कदम का उद्देश्य इन सात कंपनियों को अधिक स्वायत्तता देना और उनकी विश्वसनीयता बढ़ाना है। आयुध निर्माणी बोर्ड का वार्षिक टर्नओवर लगभग उन्नीस हजार करोड़ रुपये है। शत प्रतिशत सरकारी स्वामित्व वाली ये कंपनियां युद्ध सामग्री और गोला बारूद, वाहन टैंक, अन्य हथियारों और उपकरण तथा पैराशूट का निर्माण कार्य करेंगी। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा कि इस पुनर्गठन के बाद बोर्ड से संबंधित लगभग सत्तर हजार कर्मचारियों की सेवा शर्तों, वेतन, अवकाश प्राप्ति और अन्य लाभों में कोई बदलाव नहीं होगा। पर्यावरण को हरा भरा रखने के लिए प्रदेश के सतना जिले में एक नवाचार किया जा रहा है। जिले के शासकीय वेंकट स्कूल में पदस्थ शिक्षिका अर्चना शुक्ला ने पर्यावरण बचाने के लिए जिले में आम के बीजों को इकट्ठा करने का अभियान शुरू किया है। उनके इस अभियान को नगर निगम सतना द्वारा संचालित किया जा रहा है। इसके तहत शहर भर में कचरा गाड़ी लोगों के घरों से और दुकानों से आम के फल के बीज को अलग से इकट्ठा कर रहे हैं। ये प्रक्रिया करीब एक महीने तक चलेगी। एक महीने में इकट्ठा किए गए आम के बीजों को फॉरेस्ट विभाग की मदद से मिट्टी में लगवाने का काम करेंगे। इस पहल से पर्यावरण को हरा भरा बनाने और इसे बचाने में मदद मिलेगी। शिक्षिका ने पिछले साल सीताफल के बीजों को इकट्ठा कर विद्यालय परिसर और आसपास के क्षेत्रों में लगवाने का काम किया था। इसके अच्छे परिणाम सामने आए थे। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि 21 जून अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस से पूरे देश के साथ ही प्रदेश में भी कोरोना वैक्सीनेशन का अभियान प्रारंभ होगा। मुख्यमंत्री श्री चौहान कल मंत्रालय से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से प्रदेश के सभी आपदा प्रबंधन समूहों को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने बताया कि अभियान के अंतर्गत अठारह साल के सभी व्यक्तियों को कोरोना का वैक्सीन निःशुल्क दिया जाएगा। प्रदेश के सात हजार टीकाकरण केन्द्रों पर एक साथ अभियान शुरू किया जाएगा। भोपाल के वन विहार राष्ट्रीय उद्यान में कल से शुरू हुई पर्यटन गतिविधियों में पर्यटकों की अच्छी खासी उपस्थिति दर्ज की गई। वन विहार संचालक ने बताया कि सुबह छह बजे से रात सात बजे के बीच एक हजार से अधिक वन्य प्रेमियों और आमजनों ने वन विहार का भ्रमण किया। इन पर्यटकों से वन विहार प्रबंधन को सैंतालीस हजार एक सौ बीस रूपये की आय प्राप्त हुई है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने उत्तरी और पूर्वी सीमावर्ती क्षेत्रों में सीमा सड़क संगठन द्वारा निर्मित बारह नई सड़कों का लोकार्पण किया। देश में अब तक छब्बीस करोड़ पचपन लाख से अधिक कोविड के टीके लगाए गए हैं। जबलपुर में आज झंडा सत्याग्रह कार्यक्रम मनाया जाएगा। कार्यक्रम में केंद्रीय पर्यटन और संस्कृति मंत्री प्रहलाद पटेल उपस्थित रहेंगे। किसान कल्याण और कृषि विकास मंत्री कमल पटेल ने कहा है कि ग्रीष्मकालीन मूंग फसल उत्पादक किसान समर्थन मूल्य पर फसल के विक्रय के लिए 20 जून तक पोर्टल पर पंजीयन करा सकते हैं। सरकार ने एक नए आयकर पोर्टल में आ रही दिक्कतों के बारे में लिखित सुझाव आमंत्रित किए हैं। सुझाव 18 जून शाम सात बजे तक F M O at N I C dot I N पर ईमेल किए जा सकते हैं। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रदेश में कोरोना संक्रमण काबू में आया, बाईस जिलों में कोरोना का कोई भी नया मामला नहीं। सीबीएसई के दसवीं परीक्षा के नतीजे 20 जुलाई तक और बारहवीं परीक्षा के परिणाम इकतीस जुलाई तक घोषित किए जाएंगे।
केंद्र सरकार ने आयुध निर्माण बोर्ड और उनकी फैक्ट्रियों को कॉरपोरेट कंपनियों में बदलने की मंजूरी दी। और सफलता की कहानी में आपने सुना आम के आम गुठलियों के दाम। बुलेटिन के अंत में आप सभी से एक अपील, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है जरूरी। नमस्कार।